जी हाँ, नमस्कार किसान भाइयों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर किसानों के लिए आ चुकी है बड़ी खुशखबरी, क्योंकि सत्रहवीं किस्त हो गई है जारी। दो हज़ार रुपये की सत्रहवीं किस्त जारी हो चुकी है। किसानों का लंबे समय से चल रहा इंतजार समाप्त हो चुका है। किसानों के चेहरे पर बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप देख सकते हैं। सत्रहवीं किस्त की दो हज़ार रुपये की रकम जो लंबे समय से इंतजार चल रहा था वो किसानों का आज समाप्त हो चुका है। अब हम बात करें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जितने भी लाभार्थी किसान हैं जो सत्रहवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं, उन किसानों को जानकारी हम बता दें कि सत्रहवीं किस्त का बेसब्री से इंतजार अब समाप्त हो चुका है। सोलह किस्तों के बाद अब नई किस्त यानी कि सत्रहवीं किस्त का पैसा भी बैंकों के अकाउंट में प्राप्त हो चुका है। सत्रहवीं किस्त की अपडेट यही आ रही थी कि 10 जून को किसानों के अकाउंट में सत्रहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और यह राशि जो है किसानों के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है। लेकिन एक और अपडेट आई है, ये पैसा सिर्फ ई के वाई सी करवाने वाले किसानों के अकाउंट में ही भेजा गया है। बिना ई के वाई सी कंप्लीट वाले किसानों के अकाउंट में ये पैसा जो है अभी तक ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। तो जितने भी किसानों को सत्रहवीं किस्त का पैसा मिल चुका है वो किसान जल्द से जल्द कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आपको सत्रहवीं किस्त की राशि जो है आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है या फिर नहीं हो चुकी है। अगर आपके अकाउंट में सत्रहवीं किस्त का पैसा नहीं पहुंचा है तो साथियों जल्द से जल्द जो है आप जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अपनी ई के वाई सी जो है वो कंप्लीट करवाइएगा। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय विभाग द्वारा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शपथ लेते ही अगले दिन किसानों के अकाउंट में सत्रहवीं किस्त की राशि जो काफ़ी लंबे समय से इंतजार चल रहा था और modi sarkar की अभी योजना में दो हज़ार रुपये की ओर बढ़ोतरी कर दी गई है। rajasthan वासियों को अब ये पैसा छः हज़ार नहीं बल्कि आठ हज़ार रुपये दिया जाएगा, जिसमें छः हज़ार रुपये केंद्र सरकार द्वारा राशि प्राप्त की जाएगी और दो हज़ार रुपये rajasthan सरकार यानी भजनलाल सरकार किसानों को ऐड करके देने वाली है। दस जून को सत्रहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफ़र किया जा चुका है। आपको इसी प्रकार से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना व सरकार द्वारा चलाई जा रही तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी मिलती रहेगी। इसके लिए अगर आपने अभी तक Phle Dekho Phle Sikho यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पास में बेल घंटे के निशान को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन करने के साथ ही जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे साथियों जल्दी अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।